बूर्णिंग दियर्ज चिल्डरन्स वाइब यू वाट आर यू डूइन तुड़े टुड़े टुड़े वी विल स्टार्ट सब्डेट साइंस कलास फौर्ट चैप्टर नमबर फौर्थ रिप्रोडाक्शन बाइनिमल्स हम पहले पढ़ चुके थे मैंने आपको वर्क वी दिया था कि आप इसको फिर से रीट करेंगे तो आपने रीट करा होगा तो आपको पता चला होगा है reproduction हम किसे कहते हैं ठीक है reproduction हम पढ़ चुके थे life span पढ़ चुके थे reproduction in animals में हमने पढ़ लिया था page number 38 हमारा complete हो गया था मैंने आपको थोड़ी सी general information दी थी एवार मैं फिर से आपर reproduction repeat कर देती हूँ to ensure the continuity of life the living beings must produce more their own kind before they die the process by which living organs produce more of their own kind is called reproduction मतलब कि यह तो हम जानते हैं कि जो यहां आया है वो जाएगा जरूर ठीक है मतलब कि जितने भी living things है वो इस दिन diet जरूर होंगे तो इस प्रकार कि जो process होती है जो भी आता है वो अपने और young ones को यानि कि अपने आगे आने वाली पीड़ी को बढ़ाता है तो उस process को हम क्या बोलते है reproduction क्या बोलते है reproduction animal that lay animals जो होते हैं वो क्या देते हैं animals जो होते हैं वो अंडे देते हैं जैसे आपने देखा हो words female words lay egg in their nest they build their nest by using आपने देखा होगा कि पेड़ पत्तियों से तिनकों से old clothes जो रहते हैं मड से ग्रास से इन सब से अपना नेस्ट तयार करते हैं parent जो रहती है उसमें अपने एग देती है फिर वो कुछ दिनों तक उन्हें को ऊपर बैठती है hatching की process होती है वो जो एग हैं उनमें की process होती है अंटे गरम होते गरम होने के कारण वह जो की की वां मिन प्रॉसेस होती है वह प्रॉसेस को बोलते हैं इसके बात ने आपने एक तो सब ने देखे ही होगा एंक की ऊपर की कौषर होती है उसको बोलते हैं एंदर रहते हैं, ऑर बोलते हैं और वाइटाइल नहीं हम आसप इस ब् sich जो वैड पार्ट रहते हैं उसको हम इंब्राय कई गड़ाइबंऻ इस इस और जो ग्रोइंग इंसिए करम एक और अलपॉैंज तो यह आपको मेरा आपको यह क्राइबाइबान में Allra प्रोटा जो तेले यह हॉती है यह अंदर यह योल्ड बोलते हैं और यह उनोगा है ऑपको पार सुपार्ट सब्सक्राइब दिखाए जिए वोलते हैं तो यह मैं ने आपको क्लियर कर दिया था ठीक है इसे बाद में मैंने आपको है प्रोसेचिंग बता दी थी now continue page number 40 page number 40 में आपका दिया है frog frog की लाइक cycle आपको दी गई है अब female frog ले 100 of eggs at a time in a leg और a pond जो frog है वो एक बार में 100 और उससे ज़्यादा egg जो है वो देती है कहाँ पर pond और leg तलाब में और किनारों मतलब जो छोटी जीले रहती है वहाँ पर आपने देगा होगा में डगतर जगा पाई जाते तो यह अपने आपने आपर देते हैं इस cluster of eggs are called spawn जो फ्रॉग के एग होते हैं उनको क्या बोलते हैं spawn बोलते हैं the eggs are surrounded by a jelly जैली से यह नहीं के खिपा सा पदारत रहता है like substance that protect them the young ones of a frog is called tadpole थो चोटी चोटी बच्ची रहते हैं जो अंड़े में से बच्ची निकलते चोटी चोटी उनको क्या बोलते हैं tadpole a tadpole does not resemble a frog it looks more like a small fish जो टेट पोल होते हैं जब थोड़े से बड़े होते हैं तो एक छोट और ऐस नो लग्स इनकी टेल होती है लिकिन उनके लेक्स नहीं होते है इट ब्रीद फ्रोग किल्स जो फ्रॉग है मुसाथ से लेते हैं गिल से लेते हैं इन वाटर वाटर के अनदर एंट शूम्स एन वटिर और प्लांटुके उनĩट करते हाए वह थाल घरज और उन्हें होने के बाद में कुछ चेड्पोर के बाद सफ़ाई पूछ इसे में तैडड feelings को देते है यह आपको दिख रहे हैं यह टेल रहती हो जाती है रिड्यूस होने के बाद में एंड ग्रो और ओर्गनेंट लिम्स इन अवाउट 11 बीग्स जब 11 बीग्स होते हैं तो इस ट्रांसफोर्म इंटू हुआ फुली डेवलाप फ्रॉग 11 बीग्स में आप देखेंगे कि यह फुली टैट पॉल बन जाता है दिस कंप्ली चेंज इस फॉर्म और और्गनिस्म फॉर्म दा यंग स्टेज टू अडल स्टेज इस कॉल्ड मेटा मॉर्फिस ठीक है मतलब कि इस प्रकाल की स्टेजिस रहती है इस पहले जो अडल फ्रॉग जो फ्रॉग अंडे इसका जो उपर का सबस्टा है जैली सबस्सिंस रहता है पर यह जब फूटते हैं तो उसमें से छोटी चोटी बच्चे निकलते हैं ठीक है इस टाइप से मतलब कि उनके पेड तो दिखाई नहीं देते लेकिन टैल दिखा यूज हो जाती है और आपको यह एडल्ट एक फ्रॉग दिखाई दे रहा है इस टाइप के कंप्लीट फ्रॉग बन जाता है तो यह पूरी लाइस साइकल दी गई है किसकी फ्रॉग के तो यह स्टुडेंट बहुत इंप्रेस्टिंग बहुत अच्छे चैप्टर है अगर बहुत अच्छे से पढ़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से हर्ची समझ में आएगे हम एक साथ इसलिए नहीं पढ़ेंगे क्योंकि यह चैप्टर भी बड़ा है इसमें फ्रॉग के अलावा और बहुत सारी लाइफ साइकल दी गई है इन लाइफ साइकल को आपको एक ऐसे लाइफ साइकल करेंगे ठीक है जैसे आज आज हमने किसकी लाइफ साइकल करें हम फ्रॉक के लाइफ साइकल कौ आप अक्वाशिक्त पड़ेंगे तो आपको बहुत अच्छे से म समझत में आईगी ठीक है आप इसको समझिएगा इसको पढ़िएगा नाओ नेक्स्ट हम देखते हैं इंसेक्ट ठीक है इंसेक्ट में आपका जाएगा इंसेक्ट सच इस बटरफिलाई कोकरेज ग्रास वपर रिप्रोड्यूज वाइंग एक्स आप जानते हैं कि सब क्या देते हैं अंडे देत होते हैं उन्ने मिकोशी प्रॉसर होती है मेंट इंसेक्टने जंवेगा अंडे जाता है इतने युक्ति के Kern Sou compost Сब्राइग फ्रॉंण मिंबरूडुद होता है यह से बन जाता है फिक एक स्पलोड़पमेंग वाइव and animals from the embryo to the adult stage is called life cycle ठीक है मतलब की कोई भी एक sequence के according animals जो है embryo से adult stage में आता है इस stage को हम क्या बोलते है life cycle क्या बोलते है life cycle insects such as cockroach and grasshopper typically go through three stages of development during life cycle therefore they are known to have an incomplete metamorphosis during this time time period the egg of insects transform into a form called a nymph मतलब की metamorphosis के process तो सभी insects में होते है लेकिन कुछ insects ऐसे हैं जो की कुछ insects ऐसे हैं जो की during this time period कुछ time period के बाद एक जो है वो उनके किस में transform हो जाते हैं इंसेक में transform हो जाते हैं तो उस process को हम क्या बोलते हैं निम्फ क्या बोलते हैं निम्फ it does not have wings उनके wings यानि पंक नहीं होते हैं दा निम्फ सेड़ इस आउट कॉवरिंग नंबर अफ टाइम्स एंड चेंज इंटो इन एडल्स इस नोन इस मॉल्टिंग ठीक है बतलों कि कॉवरेज की पुरी life cycle आपको दिए थीग है इस life cycle में हैं इस Life cycle में आप देखेंगे कि एक जो है किसमें कंवार्ट हो रहा है निम्फ में और तो निम्फ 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 भी इस गुप्री कंप्रीट बन जाता लेकिन फ़ीर उड़न नहीं पाता है reference तो यह जो लाइफ साइकल लिए किसकी है कोकरेज की है कोकरेज इंसेक्ट है या आप अपक्षे तरह किस जानते हैं ठीक है तो इस बात का हम इसे ध्यान रखे गया मतलब कि जब भी कोई मेटा मॉर्फोसिस की प्रोसेस होगी तो फोर स्टेजेज में होईगी एक लार्वा प्यूपा एन एडल्ट तो स्टुडेंट टुडे आज हम यहीं तक बढ़ेंगे ठीक है आज मैंने आपको दो लाइफ साइकल बताई एक लाइफ साइकल और तो आप यह दोनों लाइफ साइकल बहुत अच्छे से पढ़ेंगे पढ़ेंगे तो आपको समझ में आएगी नेक्स टेक क्लास में हम लाइफ साइकल पढ़ेंगे तो इसको आप पढ़के रखेंगे जब आप पढ़ लेंगे तो आपको बहुत अच्छे से समझ में ठीक है इसके बाद हमारा चेप्टर हम दीजी दीर करके एंड करेंगे क्योंकि उपका चेप्टर इसमें लाइफ साइकल से जादर दी गहीं है अगर हम एक साथ पढ़ेंगे तो सब मिक्सप हो जाएगा ठीक है क्लास तो जो भी आपको होमवक रहेगा वह आपको वाट्सप क कंप्रीट करते जाएंगे कॉपी में सिर्प आपको कोशन अंसर लिखना स्टुडेंट्स बार बार आपको रिपीट करवाया जा रहा है ठीक है और बुक की एक साइज आप बुक में ही करेंगे ओके ना क्लास इस और टूलिए